तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वीडिये में बात करने वाला हूँ Redmi Note 10S के बारे में क्योंकि यहाँ Redmi Note 10S को लिए कि काफी लोग की में पास सवाल आ रहे कि Redmi Note 10S में अभी तथ MIUI 13 अपडेट नहीं रोल आउट किया गया है ग्लोबल में मिनना स्टार्ट हो चुका है तो इंडिया में कब तक अपडेट देखने के लिए मिलेगा तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला तो दोस्ते यहां पर सबसे पहले बात करो Redmi Note 10S के ग्लोबल वेरेंट की तो यहां पर आप लोग को बताने तो कि Redmi Note 10S के लिए MIUI 13 का फाइनली ग्लोबल अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है MIUI 13.0.2.0 का एक बिल नमबर देखने के मिलता है लेकिन यहां पर जो अपडेट ही अभी सभी उज़र को नहीं मिला अभी अपडेट सभी उज़र को कब तक देखने के लिए मिलेगा क्योंकि Redmi Note 10S का जिनके पास ग्लोबल वेरेंट है तो यहां पर काफी लोग को अपडेट नहीं मिला तो मैं आपको बताने चाहते हो जो अपडेट इस ति पाइलेट उज़र को मिला सभी उज़र को नहीं मिला अभी अपडेट अप सभी उज़र को कब तक मिलेगा तो जिनके पास Redmi Note 10S का ग्लोबल वेरेंट है तो आप लोग के लिए MIUI 13.0.2.0 का जो MIUI 13 का अपडेट है वो अपडेट पब्लीकली रोल आउट होने के लिए आप वाले दो से तीन वीक में ये अपडेट आपको इंडिया में मिलना स्टार्ट हो जाएगा और आपको बता दू इंडिया में भी बहुत ही जल MIUI 13 अपडेट रोल आउट होने वाले है क्योंकि यहां पर आप लोग को पता है एक security अपडेट रोल आउट किया गया तब कुछ अब लोगों वेट कर रहा है मिड में से पहले अप्रिल एंट तक काफी जादा चांसे अपडेट आ सकता है अप लोग के लिए मिवाइट रोल आउट हो चुका है अब इसके बाद आप लोगों डायरेक्ट मिलने वाला है जो कि मैं आपको बता चुका हो कब तक मिल सकता है तो अब आप लोगों समझ में आगा होगा आपकी डिवाइस में मिवाइट अपडेट कब तक मिल सकता तो उम्मीद कर आप लोगों ने टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं कि इसको जाइन कर लो लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में और वीडियो पसना आए लिए लाइक